नमस्कार, आज का हमारा टॉपिक है लाइट इस पैरामीटर पे, ठीक है। तो लाइट इसका क्या इंपॉर्टेंस है हमारे Hydroponic Fodder उगाने में, स्प्राउट Fodder उगाने में, उसके ऊपर मैं आज आपको कुछ चीज़ें के ऊपर फोकस करूंगा। तो देखिए, जब हम Hydroponic उगाते तो बेसिकली ये होता क्या है, ये है मेज़ Fodder, मक्के का हम प्लांट उगाते हैं, बार्ली का बेसिकली उगाते हैं और वीट भी उगाते हैं। बाकी ऐसे बहुत से अलग-अलग स्प्राउट्स उगाते हैं, बट मेजरली ये उगाते हैं मेज़ और वीट या फिर बार्ली। ओके, तो ये आप पहला बात समझ लीजिए, ये एक प्लांट ही है। ओके, ये कोई और चीज़ नहीं है, हम प्लांट ही उगा रहे हैं इसके अंदर। तो ये हम इसको पहला समझ लें कि प्लांट को लाइट बहुत ज़रूरत होती है। This is also very true. जब इनिशियल स्टेज होती है हमारी स्प्राउटिंग की, या फिर जब हम उसको पानी में सोक करते हैं, तो उस वक्त लाइट की ज़रूरत नहीं होती है। मैं इतना आपको बोलूँगा कि डे वन डे टू तक भी आपको लाइट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तब तक लीफ बाहर नहीं निकलता है। पर जब लीफ बाहर निकलना चालू हो गया तो उसका प्रोसेस चालू हो गया। फोटोसिंथेसिस, ये नाम आपने सुना होगा, ऑलमोस्ट सबने सुना है क्योंकि ये हमको स्कूल में पढ़ा है। ये बेसिकली प्लांट का फूड फॉर्मेशन प्रोसेस है, क्लोरोफिल फॉर्मेशन ये आपने सुना होगा। जब लाइट आता है तो ये केमिकल रिएक्शंस प्ले होता है प्लांट्स के अंदर, कुछ बैक्टीरियाज का सपोर्ट लेके लाइट, फिर जो एयर में सी ओ टू होता है और पानी का जो ऑक्सीजन है एच टू ओ, वो उसमें केमिकल रिएक्शंस बन के क्या होता है, शुगर रिलीज़ होता है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन रिलीज़ होता है। तो हम जब बोलते हैं ना प्लांट्स ऑक्सीजन देता है, तो ये ऑक्सीजन इसके वजह से होता है, लाइट के वजह से, ये बात समझ लेना। और जो शुगर रिलीज़ होता है वो प्लांट खुद लेता है बढ़ने के लिए। जो क्लोरोफिल फॉर्मेशन है, जो ग्रीन पिगमेंट हम बोलते हैं ना, ग्रीन कलर जो लीफ में दिखता है, ये उसका प्रूफ है। आपको मैं और एक चीज़ बताऊंगा, आप अगर कोई Hydroponic Fodder या कोई भी प्लांट है जो बेसिकली खेत में उगाया जाता है, अगर आप उसको इन हाउस ग्रो करिए, ठीक है, कोई लोग ग्रीन, ग्रीन नेट में ग्रो करेंगे, कोई रूम के अंदर ग्रो करेंगे, आप ग्रो करिए उसको और उसको एक सिर्फ तीन चार घंटे के लिए बाहर ला के खड़ा उसको रख दीजिए वो ट्रे को, आपको पता चलेगा सिर्फ तीन चार घंटे लाइट मिलने के बाद वो ग्रीन कलर कन्वर्ट हो जाता है। तो इसका मतलब क्या है, उसको डिफिशिएंसी होती है, लाइट नहीं मिलने के वजह से प्लांट उसका फूड नहीं बना पा रहा है। तो जिस इमीडिएटली जैसा आप वो Fodder को खुले में ला के रखेंगे तो आपको पता चलेगा कि उसका प्रोसेस इमीडिएटली वो चालू करता है। With in three to four hours आपको वो रिजल्ट दिखेगा कि ये ग्रीन कन्वर्ट हो रहा है। तो आप पता, आप ये बात समझ लीजिए कि light is very important in growing any type of plant. कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जो इन हाउस में ग्रो करते हैं, हम उसके ऊपर बोलने के लिए यहाँ पे नहीं बैठे हैं। हम स्पेसिफिकली जो मेज़ Fodder या फिर जो बार्ली है, इन, इन चीज़ के ऊपर हम बात कर रहे हैं, ठीक है। आपने ये भी देखा होगा ना कि Hydroponic वेजिटेबल्स भी उगाया जाता है, वो पॉली हाउस में उगाया जाता है, आर्टिफिशियल लाइट्स यूज़ किए जाते हैं।
मैं आपको सिर्फ एक चीज़ बताऊंगा, हमारे देश में ये बहुत अलग अलग क्वेश्चंस खड़े किए जाते हैं, कुछ उसके ऊपर हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। मैं आपको बोलूँगा कुछ इंटरनेशनल साइट्स पे जाके या इंटरनेशनल वीडियोस भी देखिए आउटसाइड के, आपको वहाँ पे पता चलेगा कि कितने पैरामीटर्स को वो सीरियसली फॉलो करते हैं। लाइट्स, एलईडी लाइट्स, ट्यूब्स लगाया जाता है अगर वो इन हाउस में कंटेनर में ग्रो करते हैं, तो उससे आपको एक थोड़ा सीरियसनेस पता चलेगा कि लाइट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर कोई बोलेगा नहीं लाइट की ज़रूरत नहीं है Fodder उगाने में, तो आप समझ जाना कि उसको नॉलेज नहीं है इसके बारे में, ठीक है। तो इतना तो आपको पता चल गया कि लाइट कितना ज़रूरी है। अगर लाइट मिलेगा नहीं तो प्लांट में डिफिशिएंसी रहेगा, और जो प्लांट में डिफिशिएंसी रहेगा 101% वो प्लांट बीमार गिरेगा। बीमार गिरने का मतलब क्या है, वो उसका जो रूट्स है वो रॉटनिंग चालू हो जाएगा, सीड सड़ना चालू हो जाएगा, उसमें कीड़े लगेंगे, जो Fodder है उसमें लीफ बर्न होना चालू हो जाएगा, येलो कलर में कन्वर्ट होगा, फंगस आएगा, मोल्ड आएगा। तो ये एन नंबर ऑफ सिम्टम्स आपको पता चलेगा कि आपका Fodder में ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो लाइट नहीं होना ये भी एक वन ऑफ द कॉज है कि अगर आप उसको नहीं देंगे तो आपका Fodder ख़राब हो सकता है। तो ये पैरामीटर को आप सीरियसली लेना है, ठीक है। तो अभी हमारे Fodder system में लाइट कितना देना पड़ेगा और उसका अरेंजमेंट कैसे करना है, मैं आपको एक बेसिक बताता हूँ। आप जब ये Fodder उगाएंगे तो आपका जो रूम रहेगा उसमें कुछ विंडोज़ आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। आपको जो रूफ रहेगा आपको उसमें भी कुछ ट्रांसपेरेंट शीट्स डाल के लाइट का अरेंजमेंट करना पड़ेगा। अंदर कितना लाइट चाहिए, अब ये ध्यान से सुनना। हाँ, इसमें ल्यूमेन में भी मेजर किया जाता है और लक्स में भी। मैं आपको लक्स में बताऊंगा। लक्स मीटर होता है, लक्स मीटर से आपको पता चलेगा कि वो रूम के अंदर लाइट कितना है। तो जो हमारा 10-12 साल का एक्सपीरियंस है उसमें हमने ये मेंटेन करने का कोशिश किया रेंज 1000 से 2000 के आसपास हमने ये लक्स मेंटेन किया है रूम के अंदर। अगर ये ढाई हज़ार तीन हज़ार होगा तो बहुत अच्छी बात है, पर इसका होता क्या है, हम बेसिकली नेचुरल लाइट यूज़ करते हैं अंदर बढ़ाने की, तो अगर लाइट ज़्यादा बढ़ेगी तो क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो हमें दोनों को बैलेंस करना है, नहीं तो हम लाइट बढ़ाने की कोशिश में जाएंगे तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा। इसलिए हमें क्या करना है, उसको बैलेंस करना है। तो कोशिश करो कि आपका जो रूम के अंदर का जो लाइट है वो अप्रॉक्सीमेटली 1000 से 2000 के आसपास होना चाहिए लक्स।